संदिग्ध मानव तस्करी के आरोपों के लिए फ्रांस में हिरासत में ली गई चार्टर्ड उड़ान का गंतव्य क्या था? A Nicaragua, B Paris, C Dubai, D Mumbai. Answer Nicaragua. Explanation. France में मानव तस्करी के आरोप में उतारी गई फ्लाइट ने भारत वापसी के लिए उड़ान भर ली है। इस फ्लाइट ने दुबई से निकारागुआ के लिए उड़ान भरी थी। जब फ्लाइट फ्रांस में उतरी तो उसे जांच के लिए उड़ान भरने से रोक दिया गया था।
हम वीर बाल दिवस किस तिथि को मनाते हैं? ए तेरह अप्रैल, बी सात जून, सी छब्बीस जनवरी, डी छब्बीस दिसंबर। आंसर छब्बीस दिसंबर। एक्सप्लेनेशन। छब्बीस दिसंबर को भारत दो युवा सिख राजकुमारों बाबा जोरावर सिंह और फतेह सिंह के सम्मान में वीर बाल दिवस मनाता है। नाइन और सात साल की उम्र के इन बहादुर लड़कों ने अपने आस्था को धोखा देने के बजाय शहादत को चुना। अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य में इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सर्विस का उद्घाटन किया गया? A Haryana, B Assam, C Uttar Pradesh, D Bihar. Answer Uttar Pradesh. Explanation. Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आगरा के बटेश्वर से मथुरा के गोवर्धन तक राज्य की पहली इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा का उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती मनाने के लिए बटेश्वर में थे। मुख्यमंत्री योगी दस हजार चार सौ इक्यावन दशमलव चार तीन लाख लागत की विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास एवं लोकार्पण की किया। अगला प्रश्न, मुख्य सचिवों के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करेगा? A Amit Shah, B Narendra Modi, C S Jaishankar, D Rajnath Singh. Answer Narendra Modi. Explanation. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अट्ठाईस और उनतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को दिल्ली में मुख्य सचिवों के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता करेंगे। मुख्य सचिवों का पहला सम्मेलन जून दो हज़ार बाईस में धर्मशाला में और दूसरा जनवरी दो हज़ार तेईस में दिल्ली में आयोजित किया गया था। इस तीन दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन का मुख्य फोकस ईज ऑफ लिविंग होगा। अगला प्रश्न, भारत में सबसे पहले किस देश से कच्चे तेल की खरीद के लिए रुपए में भुगतान किया? ए रूस, बी संयुक्त अरब अमीरात, सी सऊदी अरब, डी ईरान। आंसर संयुक्त अरब अमीरात। एक्सप्लेनेशन। दुनिया के तीसरे सबसे बड़े ऊर्जा उपभोक्ता भारत ने संयुक्त अरब अमीरात यू ए ई से खरीदे गए कच्चे तेल के लिए पहली बार रुपये में भुगतान किया है। वैश्विक स्तर पर स्थानीय मुद्रा को बढ़ावा देने के लिए यह भारत की ओर से उठाया गया एक ऐतिहासिक कदम है।